क्या आप करियर पाथ सिलेक्ट करना चाहते हैं या आप सोच रहे हैं कि मैं अपना करियर कैसे सिलेक्ट कर सकता हूँ, कैसे चूज़ कर सकता हूँ, यदि आप स्टूडेंट हैं तो, या आप जॉब में हैं और आप Job search कर रहे हैं, एक्सप्लोर कर रहे हैं और आपको आइडिया नहीं है कि कैसे करना है, कहाँ से स्टार्ट करना है, आप स्टक हैं और आपके माइंड में डाउट है, क्लैरिटी नहीं है, तो इस वीडियो को शुरू से आखिरी तक ज़रूर देखिए, बेल आइकॉन प्रेस कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि जो बुक मैं आपसे रिकमेंड करने वाला हूँ वो एक कंप्लीट मास्टरपीस है। एक इंडियन ऑथर ने लिखी है, जो कि दो, दो ऑथर्स ने लिखी है, जो कि अपने फील्ड के एक्सपर्ट हैं। जब आप उस बुक में उनके क्वालिफिकेशन को देखेंगे, उनकी इंडस्ट्री को देखेंगे, तो आप सरप्राइज रह जाएंगे कि उन्होंने कितना बेहतरीन काम किया है। और इस बुक में उन्होंने अपने एक्सपीरियंस से सारी वो इन्फॉर्मेशंस बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की है, जो कि एक जॉब सीकर को स्टार्टिंग से बहुत हेल्प करेगी अपने आप को प्रिपेयर करने के लिए। So let's start. आज जो मैं बुक आपको सजेस्ट करने जा रहा हूँ उस बुक का नाम है Job Search Secrets, Master the Art of Getting a Job. This book is written by Subirverma and Sagarika Verma. Subirverma और सागरिका वर्मा ने इस बुक को लिखा हुआ है। बहुत ही सीनियर प्रोफेशनल हैं। यदि आप uh, उनके बारे में रीड करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनको बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन से अवार्ड मिला हुआ है and they are sitting at very higher position. इस बुक के बारे में फर्स्ट थिंग कि इस बुक में आपको uh, 200 पेजेस मिलेंगे। इस बुक में टोटल 12 चैप्टर्स हैं। यस, टोटल 12 चैप्टर्स में इस बुक को डिवाइड किया हुआ है। जो जनरली लोग प्रोफेशन कैसे सिलेक्ट करते हैं, जो अपनी कंट्री में जनरली प्रोफेशन ऐसे सिलेक्ट होता है कि पेरेंट्स के जो ड्रीम होते हैं कि बेटे ने इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है या सीए बनना है, तो बहुत सारी बार हम उस तरीके से अपना प्रोफेशन सिलेक्ट करते हैं। या फ्रेंड ने यदि इंजीनियरिंग डिसाइड किया, फ्रेंड ने फार्मा डिसाइड किया या मेडिकल डिसाइड किया, तो हम भी अपना करियर पाथ वैसे ही चूज़ करते हैं। परंतु यह बुक आपको अपने फर्स्ट चैप्टर में यही बताती है कि आपको अपना करियर पाथ कैसे सिलेक्ट करना है, कौन से फील्ड में आपको अपना करियर बनाना चाहिए। इस बुक में बहुत ही बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है। यह बुक थ्योरेटिकल नहीं है, यह बुक प्रैक्टिकल है। ऑथर ने विथ एग्जाम्पल एक्सप्लेन किया हुआ है कि कैसे स्वैट एनालिसिस से स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी और थ्रेट से आप अपनी लाइकिंग को, अपने स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, अपने इम्प्रूवमेंट एरिया को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आपका इंटरेस्ट कहाँ है, आपका किस फील्ड में इंटरेस्ट नहीं है, तो कैसे आपको करियर सिलेक्ट करना है, इस बुक में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। और जब आप Job search स्टार्ट करते हैं तो आपको resume राइटिंग कैसे करनी है, कौन से सोशल प्लेटफॉर्म्स हैं जिसके थ्रू आप Job search कर सकते हैं, फेसबुक, लिंक्डइन, ट्विटर, इसके अलावा भी और भी नए पोर्टल्स आपको इस बुक में उनके नाम मिल जाएंगे जो कि आपको Job search में हेल्प करेंगे। तो resume कैसे बनाना है, सारी आपके जो डाउट है यहाँ से वो क्लियर हो जाएंगे। इंटरव्यू के प्रिपरेशन, ड्यूरिंग इंटरव्यू और आफ्टर इंटरव्यू में कौन-कौन से जो मेन पॉइंट्स हैं जो कि एक एचआर पर्सपेक्टिव से इस बुक में एक्सप्लेन किए गए हैं, आपको इस बुक में बहुत अच्छे से सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। आपको अपना ड्रीम जॉब कैसे सर्च करना है, आपको अपना ड्रीम जॉब कैसे मिलेगा, अपनी क्वालिफिकेशंस कैसे आपको हाईलाइट करनी है, अपने स्किल्स को कैसे एक्सप्लेन करना है, आपका वीडियो resume क्या होगा, सारी इन्फॉर्मेशन इस बुक में टू the point लिखी हुई है। जब आप इंटरव्यू देते हैं आपको ऑफ़र लेटर मिल जाता है, तो ऑफ़र लेटर को एक्सेप्ट करने के टाइम पे क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, यदि आप ऑफ़र लेटर एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो किस तरीके से आप उनको मेल करके ऑफ़र को रिजेक्ट कर सकते हैं। जब आप ऑन बोर्ड हो जाते हैं तो भी कौन-कौन सी बातें आपको ध्यान रखनी है, इस बुक में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। जॉब मिलने के बाद फिर आप जब जॉब चेंज करना चाहते हैं, जो भी आप डिसीजन लेते हैं, तो किस तरीके से आप अपने उस ऑर्गेनाइजेशन से सेपरेट हो सकते हैं, आपका कम्युनिकेशन कैसा होना चाहिए, way of writing a mail कैसा होना चाहिए, बॉस के साथ, टीम मेंबर के साथ में किस तरीके से आपकी रिलेशनशिप होनी चाहिए जब आप उस ऑर्गेनाइजेशन से एग्जिट हो रहे हो, आपको किस तरीके से अपना फीडबैक सबमिट करना है। तो यदि आप फ्रेशर हैं और आपको बिल्कुल इन्फॉर्मेशन नहीं है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इस बुक को स्टार्ट से एंड तक फिनिश कीजिए। यदि आप बीच में किसी भी चैप्टर से स्टार्ट करेंगे तो आपको वो इन्फॉर्मेशन मिस हो जाएगी। सो स्टार्ट से एंड तक इस बुक को फिनिश कीजिए। टू the point आप नोट कीजिए कि आपने इस बुक से क्या लर्न किया और कैसे आप अपनी प्रोफाइल को बेहतर बना सकते हैं और कैसे आप बेटर वे में Job search कर सकते हैं। इस बुक में जो एचआर हेड है उन्होंने अपना आ, पूरा एक्सपीरियंस इसमें लिखा हुआ है, जो कि एक, एक फ्रेशर्स को बहुत हेल्प करेगा Job search करने के लिए, जो कि I think आपको गूगल पे एक प्लेस में ये सारी इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी। तो इस बुक में पर्टिकुलर एग्जाम्पल के साथ में भी बताया, यदि आप एचआर में Job search करना चाहते हैं तो एचआर में भी कौन-कौन से डिफरेंट डिफरेंट डोमेन्स हैं जिसमें आपको पहले से ही ये क्लैरिटी होनी चाहिए कि मुझे इस डोमेन में जाना है या ये मेरी स्ट्रेंथ है, या आप मार्केटिंग की बात करते हैं तो उसमें भी कौन से डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन इस बुक में आपको मिलेगी। तो I must recommend this book. यदि आप Job search करना चाहते हैं और इफेक्टिव वे में अपनी ड्रीम जॉब आपको चाहिए तो इस बुक को एक बार ज़रूर रीड करें। आई थिंक इस बुक का प्राइस लेस देन 200 रुपीज़ है, तो आप बहुत ही आसानी से इस बुक को फ्लिपकार्ट या अमेजन से परचेस कर सकते हैं। पेंगुइन ने इस बुक को पब्लिश किया हुआ है और फोर वर्ड्स में भी बहुत सारे एक्सपर्ट्स ने बहुत अच्छा फीडबैक इस बुक के बारे में दिया है। तो आई थिंक आपको यदि Job search करना है, कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए, पावरफुल इन्फॉर्मेशन चाहिए फ्रॉम एचआर पर्सपेक्टिव, तो ये एक बहुत ही अच्छी बुक होगी जो कि आपको Job search में हेल्प करेगी। इस वीडियो से आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है, कुछ भी नया नया सीखने को मिला है, जानकारी मिली है, तो इस वीडियो को ज़रूर अपने नेटवर्किंग में फॉरवर्ड कीजिए, क्योंकि जो आपके फ्रेंड्स हैं या नेटवर्किंग में जो लोग Job search कर रहे हैं, हो सकता है इस बुक से उनको Job search में एक बहुत बड़ी हेल्प हो सकती है। Thank you so much for listening.